नेक्स्ट है फिर openbite और उसकी मैनेजमेंट। तो openbite बेसिकली आपकी दो तरह की होती है, एक एंटीरियर openbite होती है और एक पोस्टीरियर openbite होती है। बेसिकली दोनों का मतलब ये है कि आपके दांतों में वर्टिकली ओवरलैप नहीं होगा, जो यूजुअली नॉर्मल दांतों में डेंटिशन में प्रेजेंट होता है। जैसे आप अपने सामने के दांत देखें तो जो मैक्सिलरी टीथ हैं वो मैंडिबुलर टीथ को किसी हद तक वर्टिकली कवर करके रखते हैं। तो अगर जो वर्टिकल ओवरलैप है वो ज़ीरो होगा तो या तो माइल्ड केस के अंदर आपका एज टू एज रिलेशन बनेगा, या फिर सवियर केस के अंदर आपका टू थ्री फोर मिलीमीटर या उससे ज़्यादा भी बाइट ओपन हो सकती है। इसी तरह पोस्टीरियर में भी ऐसी है, अगर overlap, vertical overlap, horizontal overlap नहीं, वर्टिकल ओवरलैप जो है वो नहीं होगा तो उसको आप कहेंगे कि ये पोस्टीरियर openbite है। तो उसमें पहले एंटीरियर openbite को देख लेते हैं, फिर पोस्टीरियर openbite को। तो एंटीरियर openbite बेसिकली दो तरह की होती है, या तो उसका कॉज स्केलेटल होगा या फिर उसका कॉज डेंटल होगा। अब उसमें सिर्फ दो तीन समझने वाली चीज़ें हैं कि उसका कॉज क्या है, उसकी, उसके क्लिनिकल फ़ीचर्स क्या होंगे और उसकी ट्रीटमेंट क्या होगी। तो जो हमारा एंटीरियर openbite का स्केलेटल कॉज है, यानी कि मैक्सिला और मैंडिबल की ग्रोथ या उनकी पोजीशन में कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपकी एंटीरियरली openbite बनी हुई है, तो उसके जो आपको क्लिनिकल फ़ीचर्स मिलेंगे वो इस तरह होंगे कि जो अगर आप उसको सामने से देखेंगे तो आपको ऐसे लगेगा कि जो वर्टिकल हाइट है फेस की एंटीरियरली वो ज़्यादा है। और इसी तरह जब आप पोस्टीरियर फेस, पोस्टीरियर हाइट देखेंगे फेस की तो वो रिलेटिवली शॉर्ट होगी, आपको छोटा लगेगा। और इसी के थ्रू आप देख लेंगे कि जो मैंडिबुलर प्लेन एंगल बन रहा होगा वो ज़्यादा स्टीप होगा, बड़ा होगा। ऑब्वियसली बात है कि अगर एंटीरियर हाइट ज़्यादा होगी, पोस्टीरियर हाइट शॉर्ट होगी, तो ये एंगल ऑटोमेटिकली ज़्यादा हो जाएगा। अब फिर जो आपको फीचर्स मिलेंगे उसमें जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि यूजुअली आपका जो मैंडिबल होता है वो शॉर्ट होता है इस केस के अंदर, और शॉर्ट होने की वजह से आपका क्लास टू की जो है क्लासिफिकेशन बनेगी बेसिकली। और इसी के साथ यूजुअली जो मैक्सिला होता है वो नैरो होता है, और ओवरऑल जो पिक्चर बन जाती है वो पोस्टीरियर क्रॉस बाइट की बन जाती है, क्योंकि आपका मैक्सिला नैरो होता है और मैंडिबल ऑब्वियसली शॉर्ट है, लेकिन पीछे उसका ब्रॉडर पार्ट जो है वो और जब नैरो मैक्सिला के साथ इंक्लूड करेगा तो वहाँ पे पोस्टीरियर क्रॉस बाइट बन जाएगी। तो ये उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्लिनिकल फीचर्स हैं। फिर आप जब सेफलोमेट्रिक्स करते हैं तो उसमें ये देखते हैं कि जो आपका मैंडिबल होता है वो डाउनवर्ड एंड बैकवर्ड रोटेट कर गया होता है, यानी जो मैंडिबुलर प्लेन एंगल बनता है आपका, उसके थ्रू अगर आप मतलब उसके रेफरेंस से बाकी जितने भी एंगल्स आप फाइंड करते हैं, फॉर एग्जांपल आप वर्टिकल एनालिसिस कर रहे हैं और उसका आप रेफरेंस से आप उसका Upper occlusal sorry lower occlusal निकाल रहे हैं या आ, उसकी मतलब ऊपर जितने भी प्लेन्स पे आप प्रोजेक्शन लगाएंगे तो वो नॉर्मल से ज़्यादा वैल्यू देगा, यानी वो हाई एंगल की तरफ लेके जाएगा आपको। तो इसी तरह आप देखेंगे कि कुछ केसेस के अंदर जो मैक्सिला होगा वो अपवर्ड रोटेट कर गया होगा, यानी जिस डायरेक्शन में आपका मैंडिबल रोटेट कर रहा है उससे अपोजिट डायरेक्शन में मैक्सिला रोटेट कर जाएगा, जो बेसिकली आपकी जो openbite है उसको आ, मतलब इसमें आप कहेंगे कि कंपोजिट केस है कि मैंडिबल और मैक्सिला दोनों की वजह से ये हो रहा है। फिर अब वही बात है कि जो पैलेटल प्लेन है वो भी स्टीप होगा, और इसी के साथ आपकी जो अब ऑब्वियस सी बात है जब मैंडिबल आपका नीचे की तरफ रोटेट कर रहा है और मैक्सिला ऊपर की तरफ रोटेट कर रहा है तो एज आ होल जो दांत हैं आपके वो बेसिकली डिसक्लूड हो जाएंगे, तो जिसकी वजह से यूजुअली पोस्टीरियर दांतों को जो है वो आप कह लें कि एक्सट्रूड होना पड़ता है, यानी वो ओवर इरप्ट करेंगे मीट करने के लिए, और ओवर इरप्ट करेंगे तो obviously posterior teeth over erupt करेंगे तो एंटीरियर टीथ जो है वो openbite की तरफ चले जाएंगे। बाइट यानी बेसिकली पीछे से ओपन होती जाएगी, और ऑब्वियसली एंटीरियर <clears throat> जब openbite क्रिएट होगी तो एंटीरियर टीथ भी ओवर इरप्ट करेंगे और ऑब्वियसली वहाँ से भी ये प्रॉब्लम बन जाएगी। और फिर यह है कि जितने भी आपके प्लेन्स बनते हैं वो डाइवर्जेंट होंगे। डाइवर्जेंट का मतलब है कि जब आप S for example S N plane लगाते हैं, वो अगर सीधी लाइन लगती है हॉरिजॉन्टल प्लेन में सीधी होती है, तो जो मैंडिबुलर प्लेन लगेगा वो नीचे की तरफ जा रहा होगा। अगर मैंडिबुलर प्लेन भी समझे सीधा लग रहा है तो ये आप कह सकते हैं कि ये कन्वर्जेंट प्लेन था, यानी एक दूसरे के पास पास हैं, जबकि इस केस के अंदर वो एक दूसरे से दूर दूर होंगे, डाइवर्जेंट प्लेन्स बनेंगे। तो ये फीचर्स थे आपके स्केलेटल openbite के। और फिर आपकी डेंटल openbite है, sorry dental anterior openbite है, हाँ जी। तो उसमें सिर्फ ये होगा कि आपके दांत जो हैं वो प्रोक्लाइंड होंगे, और जो इसकी सबसे कॉमन कॉज है वो आपकी जो डिफरेंट हैबिट्स हैं, जिस तरह आपकी थंब सकिंग हैबिट आ जाती है या टंग थ्रस्टिंग हैबिट आ जाती है, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो डेंटल openbite कॉज करवाती हैं। और फिर इटियोलॉजी आ जाती है, ये बिल्कुल सिंपल है कि इसमें आपकी डिजिट सकिंग हैबिट्स आ जाती हैं। डिजिट सकिंग में ये होता है कि आप थंब जो है वो मुंह के अंदर रख लेता है बच्चा जो होता है, तो अपर टीथ के पैलेटली और लोअर टीथ के लेबियली थंब रख लेता है, और जिस तरह फोर्स लगेगी तो अपर टीथ तो आपके बेसिकली बाहर की तरफ निकलते जाते हैं। दूसरी चीज़ ये कि थोड़ी सी वो जब वो अंगूठा मुंह में रखेगा तो थोड़ा सा ऑब्वियसली बाइट ओपन होगी, तो पोस्टीरियर टीथ जो है वो सुप्रा इरप्ट कर जाएंगे, पोस्टीरियर टीथ सुप्रा इरप्ट कर जाएंगे तो ऑब्वियसली बाइट आगे से थोड़ी सी और ओपन हो जाएगी। लेकिन इंपॉर्टेंट बात इसमें यह है कि अगर प्राइमरी डेंटिशन के अंदर इस हैबिट की वजह से आपकी openbite बन रही है तो वो इतनी सभी मतलब आप कह लें कि क्लिनिकली और ऑर्थोडोंटिकली इंपॉर्टेंट नहीं है, वो इटसेल्फ रिजॉल्व हो जाती है। अगर आप हैबिट ब्रेक कर दें और परमानेंट डेंटिशन आएगी तो वो ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर परमानेंट डेंटिशन में भी हैबिट ब्रेक नहीं हो रही फिर वो सेवेरिटी की तरफ चली जाएगी और फिर वो ऑटोमेटिकली ठीक नहीं होगी। और दूसरी इसमें इंपॉर्टेंट बात यही है कि जब आप अंगूठा दोनों ऊपर और नीचे वाले दांतों के दरमियान में रखेंगे तो ऑब्वियसली टंग को भी आप डिप्रेस करके रखेंगे और टंग भी बेसिकली पैलेट के ऊपर जाके मैक्सिलरी आर्च पे फोर्स नहीं लगा रही। जब मैक्सिलरी आर्च पे ये फोर्स नहीं लगेगी तो वो रिलेटिवली नैरो रह जाएगी और नैरो रह जाएगी तो वही फीचर आ जाएगा कि पोस्टीरियर क्रॉस बाइट डेवलप हो जाएगी। और फिर आपकी लिप और टंग हैबिट्स हैं, इसके अंदर आपकी टंग थ्रस्टिंग आ जाती है बेसिकली, लेकिन टंग थ्रस्टिंग इटसेल्फ जो है वो आपकी openbite कॉज नहीं करती, वो बेसिकली आपकी जो थंब सकिंग हैबिट है उसके साथ ही प्रेजेंट होती है। कि जब थंब सकिंग की वजह से आपकी openbite डेवलप हो जाती है तो उसके बाद जब आप जब बच्चा कोई भी चीज़ खाता है तो वो एंटीरियर लिप सील या कह लें एंटीरियरली मुंह बंद करने के लिए टंग वहाँ पे ले जाता है, तो उसकी वजह से जो है वो मतलब टंग की फोर्स भी आपके एंटीरियर दोनों दांतों पे पड़ती है, ऊपर और नीचे, और फर्दर प्रोक्लिनेशन करवा देती है। लेकिन क्योंकि इटसेल्फ ये जो फोर्स है ये थोड़े टाइम के लिए लगती है और इतनी हैवी नहीं है, तो ये इटसेल्फ जो है विदाउट आप कह लें थंब सकिंग हैबिट ये openbite कॉज नहीं करवाएगी। मतलब है कि ये एक जो आपकी थंब सकिंग हैबिट है उसके साथ एक और आ, आप कह रहे हैं कि डेंटिशन के लिए बैड हैबिट डेवलप हो जाती है। और फिर आपका एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन का केस आ जाता है। उसमें यह होता है कि एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से पेशेंट आमतौर पे माउथ ब्रीदिंग स्टार्ट कर देता है, और माउथ ब्रीदिंग में ये होता है फिर कि वो थोड़ा सा मुंह खोल के रखता है, जिसकी वजह से एक तो बाइट ओपन हो गई, बाइट ओपन होने की वजह से वही सारा केस होगा कि पोस्टीरियर सुप्रा इरप्ट कर जाएंगे और उसकी वजह से एंटीरियरली बाइट ओपन हो जाएगी। और दूसरी बात इसमें जो क्लासिकल फीचर्स मिलते हैं उनको एडिनॉइड फेसेस कहते हैं, जो थिन और लॉन्ग फेस होता है उसका, और एटसेट्रा एटसेट्रा, उसके डिफरेंट फीचर्स हैं जो हैबिट्स में हमने देखे थे। बहरहाल ये भी एक कॉज है जिसकी वजह से आपका एंटीरियर openbite जो है वो डेवलप हो जाती है।
और फिर आपकी स्केलेटल ग्रोथ एबनॉर्मेलिटीज़ आ जाती हैं। इसमें जो कॉमन चीज़ है वो ये है कि आपकी कोई ऐसी ग्रोथ की एबनॉर्मेलिटी है जो मोलर वाले एरिया पे, यानी जो आपका एंगल ऑफ the mandible बन रहा है वहाँ पे ग्रोथ को ज़्यादा करवाएगी, जो आपका मैंडिबुलर प्लेन एंगल को इंक्रीज़ करेगी। और इसकी कंपनसेशन जो कि आपके कंडाइलर एरिया पे होनी चाहिए ड्यूरिंग ग्रोथ, वो प्रेजेंट नहीं होगी। आ, तो उसकी वजह से आपका plane mandibular plane angle increase करेगा और एंटीरियरली openbite डेवलप हो जाएगी। फिर iatrogenic openbite है, यानी कि आप ट्रीटमेंट किसी और चीज़ की कर रहे थे लेकिन आपने मैकेनिक्स और जो यानी ट्रीटमेंट जो थी उसमें आप आपने एहतियात नहीं की और उस ट्रीटमेंट के साइड इफ़ेक्ट की वजह से आपने एंटीरियर openbite बना दी। आ, उसके बाद पैथोलॉजिकल बाइट है, पैथोलॉ पैथोलॉजिकल openbite है किसी डिज़ीज़ या ट्रामा की वजह से होगी, लाइक कोई फ्रैक्चर हो जाता है जिस तो उसकी वजह से होगी। और लास्टली आपकी मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है, आ, तो वो भी ये है कि आ, कुछ मसल्स जिनकी जो नॉर्मल टोन होती है वो नहीं होगी तो ओवरऑल इक्विलिब्रियम जो है आपके ओरल कैविटी का वो डिस्टर्ब होगा, जिसकी वजह से मैंडिबुलर की downward and forward, downward and backward जो ग्रोथ होगी वो फेवर होगी, जिसकी वजह से आपकी एंटीरियर openbite बन जाएगी। लेकिन ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। <clears throat> जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो आपकी हैबिट्स वाली जो सेक्शन है वो है। फिर इसकी ट्रीटमेंट आ जाती है तो ऑब्वियसली आप ने सबसे पहले कॉज ढूंढनी है और उसके बाद उस कॉज को रिमूव करना है। अगर उसकी हैबिट्स उसकी कॉज हैं और वो प्राइमरी डेंटिशन के अंदर है तो उसको इनकरेज करें कि वो उसको छोड़े। परमानेंट डेंटिशन के अंदर आ गया तो फिर उसको आप डिफरेंट अप्लायंसेस दे सकते हैं जिनके ऊपर क्रिब लगा होगा, जब वो अंगूठा वहाँ पे लगाएगा तो उसको ऑब्वियसली उससे पेन होगी। <clears throat> तो उसकी हैबिट आपने किसी भी तरह ब्रेक करनी है। और फिर अगर वो ग्रोइंग एज के अंदर है तो आप उसको फंक्शनल अप्लायंस दे सकते हैं। फंक्शनल अप्लायंस आप अगर तो उसका क्लास टू है, मैंडिबल भी शॉर्ट है, तो आप उसको मैंडिबल को जो है फर्दर ग्रो करवाने के लिए ट्विन ब्लॉक वगैरह दे सकते हैं। उसके अलावा आप जो फंक्शनल अप्लायंस दें उसके अंदर पोस्टीरियर जो है वो बाइट ब्लॉक लगा दें। पोस्टीरियर बाइट ब्लॉक का फ़ायदा ये होगा कि जब वो इस इस बाइट ब्लॉक के ऊपर बंद करेगा तो एक तो जो पोस्टीरियर्स हैं उनके ऊपर फोर्स लगेगी और उनकी इंट्रूजन होगी। दूसरा जो इंटीरियर्स डिसक्लूड हुए होंगे वो फर्दर सुप्रा इरप्ट करेंगे और थोड़ा सा जो आपका है डिस्पैरिटी जो है openbite की वो ठीक हो जाएगी। लेकिन जो मेजर आपका वो होगा वो यही होगा कि पोस्टीरियर्स थोड़े से इंट्रूड होंगे। उसके बाद जब आप अप्लायंस को उतार देंगे तो ऑब्वियसली बाइट थोड़ी सी पीछे भी बंद हो गई होगी, थोड़ी सी एंटीरियरली सुप्रा इरप्ट होने से बंद हो गई होगी, तो पॉसिबल है कि जो एंटीरियर openbite है वो बिल्कुल ठीक हो गई।
उसी के साथ फिर आप अगर आपका मैंडिबल ज़्यादा ग्रो कर रहा है तो आप उस पर चिन कप दे सकते हैं, और अगर आपने इसी तरह मैंडिबल सॉरी मैक्सिला के जो मोलर्स हैं उनकी एक्सट्रूजन रोकनी है तो आप हाइपुल हेड गियर दे सकते हैं। तो ये सारी आपकी हो जाती हैं फंक्शनल अप्लायंसेस। फिर आपकी ऑर्थोडोंटिक थेरेपी, ऑर्थोडोंटिक थेरेपी में आप बॉक्स इलास्टिक्स यूज़ करते हैं। बॉक्स इलास्टिक्स ऐसे हैं कि अपर इंटीरियर्स और लोअर इंटीरियर्स को आप समझें कि एक इलास्टिक से आपने जोड़ दिया, जो कि फोर्स डिरप्शन करवाएंगे अपर और लोअर इंटीरियर्स की, जिसके वजह से आपकी जो openbite है वो किसी कदर ठीक हो जाएगी। यानी कि सीवियर केसेस में तो यूज़ नहीं होगा, माइल्ड केसेस के अंदर यूज़ हो सकता है। और फिर है कि एक्सट्रैक्शन से हमें आ, क्या फ़ायदा हो सकता है। तो फ़र्ज़ कर लेते हैं कि ज़्यादा प्रोक्लाइंड है हमारे इंटीरियर्स, जिसकी वजह से openbite डेवलप हुई हुई है, तो हम ये करेंगे कि कोई एक प्री मोलर एक्सट्रैक्ट करेंगे और उस स्पेस के अंदर आप जो अपने इंटीरियर्स हैं उनको पीछे ले आएंगे। अब उसने जिस तरह डायग्राम में दिखाया है कि एक प्रोक्लाइंड दांत को जब आप पीछे लेके आएंगे, रेट्रोक्लाइन करेंगे, तो वो वर्टिकली थोड़ा सा नीचे भी आएगा, और वर्टिकली नीचे आएगा तो ऑब्वियसली आपकी जो openbite है वो थोड़ी सी ठीक हो जाएगी। इसी तरह अगर आपका लोअर भी प्रोक्लाइंड था तो उसके रेट्रोक्लाइन होने से भी थोड़ी सी जो वर्टिकल डिस्क्रिपेंसी है वो ठीक होगी। फिर एक्स्ट्रा ओरल ट्रैक्शन वो सेम है कि आप हाइपुल हेड गियर और चिन कप यूज़ कर सकते हैं। हेड गियर्स बेसिकली आप यूज़ करेंगे आ, अपने मैक्सिलरी मोलर्स की सुप्रा इरप्शन को रोकने के लिए, और जो चिन कप्स हैं वो आप मैंडिबल की फर्दर ग्रोथ को रोकने के लिए यूज़ करेंगे। फिर वो केसेस हैं जो बहुत सीवियर होते हैं तो उसके अंदर आपको सर्जिकल करेक्शन करनी पड़ती है, या वो केसेस ऑब्वियसली जिनमें ग्रोथ गुजर गई हुई है कि अब आप इनमें से पीछे जो आपने ग्रोथ मॉडिफाइंग टेक्निक्स पढ़ी हैं वो यूज़ नहीं कर सकते। और फिर उसकी रिटेंशन है, रिटेंशन में वो ये बता देता है ज़रूरी इंपॉर्टेंट बात कि थोड़ी सी जो ट्रीटमेंट के बाद रिलैप्स का चांस होता है वो ज़्यादा होता है openbite के केसेस में, क्योंकि जो ग्रोथ होती है वो लेट टीन्स में भी कंटिन्यू रहती है, जिसकी वजह से रिलैप्स के चांस ज़्यादा होते हैं। तो जो आपने रिटेंशन देनी है वो प्रॉपर देनी होती है। और फिर आपकी पोस्टीरियर openbite आ जाती है। पोस्टीरियर openbite यूजुअली वो बताता है कि इस वजह से होती है कि आपका कोई दांत पोस्टीरियरली इरप्ट नहीं किया नॉर्मली, तो यहाँ तो उसको कोई मैकेनिकल इंटरफेरेंस थी, ऊपर प्राइमरी दांत पड़ा हुआ था या वह एंकाइलोज्ड हो गया था, या फिर किसी वजह से उसका इरप्टिव मैकेनिज्म फेल हो गया। तो अगर वो इरप्ट ही मुकम्मल नहीं करेगा तो ऑब्वियसली वो अपने अपोजिट काउंटर पार्ट से नहीं मिलेगा, मिल सकेगा, तो ऑब्वियसली वहाँ पे openbite क्रिएट हो जाएगी। तो अगर ये मल्टीपल टीथ के साथ होगा तो पोस्टीरियर क्रॉस बाइट भी हो जाएगी। दूसरी जो इसकी हैबिचुअल कॉज है वो आपकी लेटरल टंग थ्रस्टिंग है। अगर आप टंग को ज़्यादा लेटरली मूव करेंगे और लेटरली दांतों पे फोर्स लगाएंगे तो बक्कली अपर और लोअर के दांत जो है वो टिल्ट हो जाएंगे, जिसकी वजह से आपकी openbite बन जाएगी।
तो ट्रीटमेंट सिंपल है कि आपने कॉज जो है वो फाइंड करनी है और उसको ठीक कर दें। अब अगर तो आपकी लेटरल ट्रंक थ्रस्टिंग की वजह से ये हो रहा है तो आप उसको ठीक कर दें, और अगर कोई मैकेनिकल इंटरफेरेंस है तो उसको रिमूव कर दें, और अगर उसका एरप्टिव मैकेनिज़्म ही ख़राब है तो उसके ऊपर आप कोई क्राउन वगैरह लगा दें जिसकी वजह से उसकी जो वर्टिकल डायमेंशन है वो नॉर्मल हो जाए और openbite जो है वो क्लोज़ हो जाए। तो ये आपका सारा था openbite से रिलेटेड।